हेलो दोस्तों, आज हम लोग एपी का प्रैक्टिस सेट 3.3 करेंगे, इसका क्वेश्चन नंबर सिक्स करेंगे। अगर आपको ये क्वेश्चन के अलावा कोई और क्वेश्चन में डाउट है तो आप मुझे कमेंट्स में या तो इंस्टाग्राम और फेसबुक के पेज पे पूछ सकते हैं। और अगर आप महाराष्ट्र बोर्ड्स का मैथमेटिक्स मुझसे सीखना चाहते हैं तो ये चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और अगर आप ये बोर्ड से नहीं है तो भी इसे सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको मैथमेटिक्स की ट्रिक मिलेगी जो आपको आगे जाके बहुत काम आएगी, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे लिखा है sum of first 55 terms in an AP, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसा कुछ दिया है कि एस फिफ्टी फाइव की वैल्यू दी है जो कि कितनी है, इस थ्री थ्री जीरो ऐसा दिया है। अब उन लोग ने बोला फाइंड इट्स ट्वेंटी एट टर्म, मतलब टी ट्वेंटी एट मुझे फाइंड करना है, ठीक है। तो सबसे पहले तो इसको स्प्लिट कर लेता हूँ। ये क्या होता है, एन बाई टू होता है और ये two A plus N minus one into D होता है, ठीक है। यहाँ पे मेरे को एन के अलावा कुछ नहीं पता, तो यहाँ पे मैं इक्वेशन में एन को एन, सॉरी, एन को फिफ्टी फाइव पुट कर दूंगा और यहाँ पे ये two A plus fifty five minus one into D हो जाएगा जो कि अपना थ्री थ्री जीरो जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब मैं यहाँ पे ऐसा करूँगा, फिफ्टी फाइव बाय टू हो जाएगा और ये वाला पार्ट हो जाएगा two A plus fifty four D हो जाएगा, ठीक है। और ये अपना थ्री थ्री जीरो जीरो ही रहने वाला है, ठीक है। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा पता है, ये टू को यहाँ पे भेज देता हूँ, तो ये टू ए, चलो यहाँ पे या तो मैं ऐसा कर लेता हूँ फिफ्टी फाइव को फिफ्टी फाइव बाई टू ऐसे लिखता हूँ और यहाँ से टू कॉमन निकाल लेता हूँ। तो यहाँ पे क्या बचेगा, A plus twenty seven D कितना हो जाएगा, थ्री थ्री जीरो जीरो हो जाएगा, ठीक है। ये टू टू कट और यहाँ पे A plus twenty seven D कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा three three zero zero divide by fifty five. अब ये है ना फाइव इलेवन के टेबल में होता है फाइव और ये थ्री हंड्रेड हो जाएगा और ये वन हो जाएगा और ये सिक्स हंड्रेड सिक्सटी हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे A plus twenty seven D कितना हो गया, सिक्सटी हो गया, ठीक है। बट अगर आपको फाइंड करने के लिए बोला है, अभी आपको एक ही इक्वेशन बोला है और आपको फाइंड करने के लिए बोला है टी ट्वेंटी एट, ठीक है। तो अब मैं टी ट्वेंटी एट फाइंड करूंगा तो टी ट्वेंटी एट क्या होता है, A plus N minus one into D, ठीक है। तो आपको यहाँ ए प्लस यहाँ पे क्या लिखना है, twenty eight minus one into D, ये हो जाएगा A plus twenty seven D. अभी अभी देखो ना हमने A plus twenty seven, A plus twenty seven D find किया है जो कि सिक्सटी होता है, तो आपका आंसर सिक्सटी है, मतलब टी ट्वेंटी एट कितना हो गया, सिक्सटी हो गया, ठीक है। अब नेक्स्ट हम करते हैं। नेक्स्ट सम में ऐसा बोला है कि in an AP sum of the first three consecutive term is twenty seven. कभी भी याद रखना थ्री कंसेक्यूटिव टर्म बोले ना तो उसको अज्यूम कर लो, let A minus D A और A plus D is three consecutive consecutive term of an AP, ठीक है, टर्म ऑफ एपी। तो ये अज्यूम कर लो आप, ठीक है। तो यहाँ पे देखना ये पूरा एपी रहेगा, इसका कॉमन डिफरेंस सब सेम रहेगा, ठीक है। तो अब इन लोगों ने क्या बोला है, sum of three consecutive term is twenty seven, मतलब इनका अगर मैं सम करूंगा A minus D plus A plus A plus D, ठीक है, उसका सम कितना हो जाएगा ट्वेंटी सेवन, ठीक है। तो पहले कंडीशन से मैं ऐसा बोलूंगा यहाँ पे डी डी कट हो जाएगा और थ्री ए कितना आ जाएगा ट्वेंटी सेवन, और ए कितना आ जाएगा? नाइन आ जाएगा, ठीक है। अब इतना रख देते हैं। अब यहाँ पे क्या बोला है? Their product is five zero four, ठीक है। अब प्रोडक्ट बोला है, प्रोडक्ट मतलब ए माइनस डी और ए और ए प्लस डी, इनका प्रोडक्ट कितना हो जाएगा? फाइव जीरो फोर, ठीक है। बट ए की वैल्यू मेरे को पता है क्या है? नाइन है, तो यहाँ पे हो जाएगा नाइन माइनस डी और नाइन और नाइन प्लस डी हो जाएगा, ठीक है, जो कि फाइव जीरो फोर हो जाएगा। अब मैं क्या करूंगा, ये इन दोनों को ऐसा लिख सकता हूँ, ये है ए माइनस बी और ए प्लस बी, तो इसको ऐसा लिख सकता हूँ नाइन स्क्वायर और डी स्क्वायर, ठीक है। और ये जो फाइव जीरो फोर है, ये नाइन वाले पार्ट को मैं नीचे ले लेता हूँ, ठीक है। तो अब ये नाइन के टेबल में क्या हो जाएगा, नाइन फोर हो जाएगा और फिर बाद में यहाँ पे सिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो अब मैं ऐसा बोल सकता हूँ ये कितना हो जाएगा, एट्टी वन हो जाएगा, तो eighty one minus D square कितना हो जाएगा, फोर्टी सिक्स। तो अब eighty one minus forty six is equal to D square हो जाएगा, ठीक है। अब अगर मैं इसको सॉल्व करूंगा तो आंसर कितना आएगा, twenty five equal to D square आएगा। तो मतलब डी की वैल्यू क्या आ जाएगी, प्लस माइनस फाइव, ठीक है। तो यहाँ से मेरे को डी प्लस माइनस फाइव आ गया। देखो अभी तक हमें आंसर नहीं आया, यहाँ पे बोला है फाइंड दी टर्म्स, मतलब ये वाले टर्म्स फाइंड करना है, ठीक है। तो पहले तो मैं अज्यूम करूंगा जब मेरा ए नाइन होगा और टी मेरा डी मेरा फाइव होगा, ठीक है। तो मेरा पहला वाला टर्म क्या हो जाएगा, ए माइनस डी, जो कि हो जाएगा नाइन माइनस फाइव, जो कि हो जाएगा फोर। फिर ए क्या हो जाएगा नाइन, जो कि हो जाएगा नाइन, और फिर ए प्लस डी कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा नाइन प्लस फाइव, जो कि हो जाएगा फोर्टीन, ठीक है। तो मेरा फोर, नाइन और फोर्टीन टर्म्स रहेंगे, ठीक है। ये वाला मेरा टर्म्स रहेगा, ठीक है, आर आर इन एपी, ठीक है। अब अगला क्या रहेगा, अगला कुछ ऐसा रहेगा कि अब मैं ए को तो नाइन लूंगा बट डी मेरा माइनस फाइव लूंगा, ठीक है। क्यों, क्योंकि मेरे को डी यहाँ पे दो आया ना, प्लस माइनस फाइव, तो मेरा ए कितना हो जाएगा, ए मेरा A sorry A minus D लूंगा पहले मैं, तो ए माइनस डी कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा nine minus of minus five, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा नाइन प्लस फाइव, जो कि हो जाएगा हमारा फोर्टीन, ठीक है। अगला फिर ए लूंगा, ए क्या हो जाएगा नाइन, जो कि डायरेक्टली नाइन है, ठीक है। और फिर अगला ए प्लस डी हो जाएगा, जो कि हो जाएगा नाइन माइनस फाइव हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि डी की वैल्यू माइनस फाइव है, तो आपका आंसर फोर हो जाएगा। तो नेक्स्ट टर्म क्या रहेगा, फोर्टीन, नाइन और four terms are in AP, ठीक है। तो पहले टर्म ये हो जाएंगे और फिर दूसरे टर्म ये हो जाएंगे, ठीक है। तो ये दोनों आंसर आपका रहेगा। अब अगला सम करते हैं। अगले सम में कुछ ऐसा बोला है कि आपको in if the ninth term of an AP zero, ठीक है, मतलब ऐसा बोले कि नाइन्थ टर्म जीरो है, ठीक है, किसका, एपी का। अब फिर उन लोग ने बोला show that the twentieth nine twenty ninth term is two times of nineteenth term, ठीक है। तो कोई बात नहीं, बहुत सिंपल है। पहले यहाँ पे मैं ये पुट कर लेता हूँ, ये क्या हो जाएगा, A plus N minus one into D equal to zero हो जाएगा, ठीक है। ए मेरे को पता नहीं बट मेरे को एन पता है, एन की वैल्यू नाइन होती है और डी मुझे पता नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे ए प्लस ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा एट और डी हो जाएगा। तो ये मेरा एक पहला इक्वेशन आ गया। इसमें मैं ए को ऐसे लिख सकता हूँ माइनस डी, ठीक है। तो ये मैं फर्स्ट इक्वेशन कंसिडर करूंगा, ठीक है। अब है ना, अब मैं पहले टी ट्वेंटी नाइन फाइंड करता हूँ। तो टी ट्वेंटी नाइन क्या हो जाएगा? A plus N minus one into D होता है, ठीक है? तो ये क्या हो जाएगा? A plus twenty nine minus one into D जो कि हो जाएगा A plus twenty eight D अब ए की वैल्यू क्या है? माइनस एट डी तो ये हो जाएगा minus eight D plus twenty eight D तो ये कितना हो जाएगा? ट्वेंटी डी ठीक है? तो ये इसको इक्वेशन टू ले लेंगे, ठीक है? अब अभी टी नाइनटीन करेंगे। टी नाइनटीन क्या हो जाएगा? Equal to A plus N minus one into D हो जाएगा। तो यहाँ पे ए ए रहेगा और यहाँ पे नाइनटीन कितना हो जाएगा? आ, इसको नाइनटीन माइनस वन लिखेंगे तो ये हो जाएगा ए प्लस एटीन डी ठीक है? अब मेरे को बताइए ए क्या है? ए मेरा माइनस डी है तो ये माइनस एट डी है प्लस एटीन डी है ये कितना हो जाएगा? टेन डी हो जाएगा ठीक है? तो ये इक्वेशन थर्ड। अब ना आप दोनों को ज़रा देखिए क्या मैं टी ट्वेंटी नाइन को टी ट्वेंटी नाइन को जो कि ट्वेंटी डी है क्या मैं इसको ऐसा लिख सकता हूँ? Two times of ten D और मेरा टेन डी क्या है? टेन डी मेरा टी नाइनटीन है तो ये मेरा हो जाएगा two times of T nineteen. और एक्चुअल में यही प्रूफ करना था कि ट्वेंटी नाइन्थ टर्म उसका टू टाइम्स ऑफ़ नाइनटीन है, ठीक है? हेलो दोस्तों, मेरा नाम Jatin sharma है। आईआईटी जैम मैथमेटिक्स में मेरा ऑल इंडिया रैंक 406 था। मैं ऑनलाइन पर्सनल लेक्चर या तो डाउट सॉल्विंग रहता है, कोई भी क्लास रहेगा, कोई भी टॉपिक रहेगा मैथमेटिक्स का, डिग्री का भी रहेगा तो भी चलेगा, आप मुझे कॉल या व्हाट्सअप कर सकते हैं, ईमेल एड्रेस भी मिल दिया है। आप सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और ये वीडियो में अगर आपको कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे फेसबुक या इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करूंगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है।